मुझा नान्पागन पति गुंगवामरी यान्पाटिय पति गुंगवामरी इनान्पादि पति गुंगवामरी अधोल कम आहम जाले आये आये रहें चचा अपने नसीब से कि मेरे अपने बहन की शादी की खबर मुझे गैरों से मिले मुझे मुझे खबर क्यों नहीं दी गई रहें चाचा खबर देने कहां जाते बेटे अपने घराने के दुश्मन उस धर्म दास के यहां आज कल वहीं रहते हो ना बेटे रहें चाचा मैं कॉन करेगा कि अर्व मंगल मंगल ये शिवे सर्वादिसाद के शरन्यत्रंब के या कन्यादान कर रहें कि बाबुजी का कि फालिच में हैं कब से कई दिनों से काई भाबुजी किस अश्पता लोग घर में हैं हां बेटे डॉक्तर ने कहें कि उन्हें हर परिशानी और गुस्से से दूर रखा जाए तुला दुलन को आशिवाद तीचे जी आप बेटी की चिंता बिलकुन मत कीजिए बाबुजी मैं आपसे वादा करता हूं इसे इतना सुक्त दूंगा कि ये जिंदेगी भर आप लोगों की कमी महसूस नहीं करेगी बाबुजी बाबुजी इस हालत में छोड़कर जाने को जी नहीं करता जी नहीं करता बाबुजी तुएंकी चंता मत कर सुनाता मैं जूना मैं तुस्से वादा करता हूं बाबुजी ठीक होकर बहुत जल्द कलकत्ते में तेरा सुक्त देखने आएंगे एना चलो बीटी चलो बाबुजी मत रो बीटी यही औरत का नसीब है एक प्यार भरा घर छोड़की नया घराना बसाना पड़ता है आओ चलो रहीम चलो जा बेटे जाओ जा बेटे जाओ खुशा रहू श्याता श्याता ऑज बेटे जाओ जा बेटे जाओ जाओ Ma Ma मैं यह पैसे सुझता के शादी केले लायत हूँ मा बाबुची की इलाज की तुचिंता मत करना मा मैं हुना मैं एलाज कराूँगा नीए ϗा guests आपके बाबुची का इलाज कराएगा ले जाए रूपय और पढ़ा रहे उस धरमदास के चन्नों में आव यहां बैठ चाहू रात के नो बच चुके हैं हमें चलू वो तुम जानो मेरे लिए तु दिन और रात एक समाने तुम पास हो तो चला दूर हो तुम अन्थे राप सुबह होते ही आ जाओंगा ना अब जाने दो रोज चले जाते हो आज रात यहार आ जाओ ना प्लीज नैना मेरी मजबूरी को समझो ना बाबुजी के हालत तो तुम चानती हो वो मेरी रात देखा करते हैं उनकी देखवाल के लिए मुझे रात को घर लोटना ही पड़ता है तो फिर मुझे वहां क्यों नहीं ले चलते हैं बड़ा आर्मान है कि ससुर्जी के चरंचो सको मैं अब तो उन्हें बता नहीं पाया है कि मैंने तुम से शादी कर लिये हैं उनकी हालत वैसे ही नाजुक है थोड़ी सी समल जाए तुम्हें सब कुछ बता दूँगा फिर मैं तुम्हें सद्राप भी गुजार सकोंगा जाने कब जाकेंगे मेरे नसीब मुझी जाने तो जाने के कुटने डेना सुनो क्या बात है पतने से विदालेने का तरीका यही होता है क्या तो फिर कौन सा तरीका हाँ ठीक ही तो है तुमने भी होटों से काम लिया गुटनेट कहकर गुटनेट गुटनेट रादा जी आपके लिए फोन है किसका मैडम के बंगले से आया है हम हलो राधा तुम इतना बदल क्यों गई हो नहीं तो नैना कहां बदली तो मेरे घर आना क्यों छोड़ दिया है मेरे शादी करे सब्ष में आई थी उसके बाद न तुम्हें छो सकी न तुम्हारी आवास सुनी चुपके हो बताओ न क्या कुसूर की है मैंने जो तुम मुझसे दूर रहने लगे हो आजकल मेरे से काम बहुत है तुम बहाने मत बनाओ फॉरण आ जाओ फुरसत मिलते ही आ जाओंगी नैना नहीं तुम्हें अभी आना होगा मेरे मेरे तब यह ठीक नहीं है तु आ गई राधा अरे कैसे जान गई तु हावा के जोंके नहीं तेरी महक पहुंचा दी जूटी कहीं की फोन पे डरा दिया कि बीमार है तु तो यहां भली चंगी बैठी है फिर क्यों बुलाया मुझे और किसको बुलाओ तेरे सिवह है कौन जिसके साथ अपने दुखतर बांड सको क्या तु और विजय मैं अब तक आ रहा था मैं वह भागन हो जो सुहागन तो बन गे लेकिन सुहागन अब तक नसीब नहीं हुई मैं सोच भी नहीं सकती थी कि तुम इतने घटिया आदमी निकलोगे एक अंधी लड़की की बेबसी का फाइदा उठाओगे तुमने नैना के लिए नहीं उसकी दौनत के लिए उससे शादी की है नहीं दौनत का लोबी नहीं मैंने शद्दा देवी से उतने रुपे लिए जितने मेरी बहन के हाथ पीले करने के लिए ज़रूरी थे उसके ससूर साथ लाग मांग रहे थे उस दिन तो तुम बाबुजी से कह रहे थे कि उन्हें रुपे नहीं चाहिए बेहन की जिन्दगी बचाने के लिए जूट बोलना पड़ा मुझी शादी भी करनी पड़ी लेकिन भगवान जानता है कि मैंने वो रुपे कर्स के तौर पे लिए एक दिन मैं ज़रूर वापस कर दूँगा ओ बेहन की जिन्दगी तो बचा ली लेकिन नैना की जिन्दगी अब उसका क्या होगा पती का फर्स पूरा करूंगा मैं औरत के गले में मंगल सूत्र डाल देने से वो फर्स पूरा नहीं होता विजय पत्नी के अर्मान तभी पूरे होते हैं जब पती की बाहें उसके गले का हार बने पती का प्यार मिले उसे मैं उसे प्यार भी देना चाहता हो राता लेकिन क्या करूं दिल से मजबूर हूं मैं पहला प्यार भुलायनी भूलता मुझसे तुम अब तक नहीं विजय ये गलत है अब मेरा ख्याल दिल में लाना भी तुम्हारे लिए पाप है यह ऐसा पाप है जिस पर इंसान का कोई जोर नहीं क्या तुम बला सकीए मुझे नैना की दुख का कारण मुझे मत बनाओ लड़की है उसे सुख दोगे तो इतना सुख पाओगे कि कि जीवन स्वार्ग बन जाएगा तुम्हारे लिए अब तो यही एक रास्ता है सुख देकर सुखी होना सीख लूँ मैं समझा लूँगा अपने दिल को लेकिन तब तक नैना को सबर करना पड़ेगा